है। इनमें प्रमुख हैं शारीरिक अनुशासन। स्वस्थ शरीर ही अच्छे जीवन का आधार है। इसको ध्यान में रखते हुए हमें पीटी, परेड, खेलों, योग और ध्यान आदि में नियमित रूप से भाग लेना चाहिए। दूसरा है वित्तीय अनुशासन। जब हम वित्तीय रूप से अनुशासित नहीं रहते हैं तो हम गलत तरीके के अधिक पैसा कमाने के तरीकों के बारे में सोचने लगते हैं और वित्तीय जाल में फंस जाते हैं। हम ऑनलाइन गेमिंग इत्यादि की लत में भी फंस जाते हैं। वित्तीय अनुशासन हम सभी के लिए अनिवार्य है। तीसरा पहलू है नैतिक अनुशासन। इसका सीधा सा अर्थ है जो हमारे लिए निर्धारित है, करने योग्य है, उसे पूरी ऊर्जा से पूरा करें और जिन कार्यों बातों का हमारे लिए निषेध है उनको कदापि ना करें। और चौथा मगर बहुत ही महत्वपूर्ण पहलू है भावनात्मक अनुशासन। सोशल मीडिया लोगों की जिंदगी और उनकी भावनाओं को बहुत ज़्यादा प्रभावित कर रहा है। हमारे लिए ये अत्यंत महत्वपूर्ण है कि हम सोशल मीडिया गाइडलाइंस का पालन करें और समय-समय पर डिजिटल उपवास का पालन करें। इससे हम सोशल मीडिया के प्रभाव से दूर रहेंगे। सुरक्षा के साथ ही अन्य क्षेत्रों में भी हमारे बल सदस्य उपलब्धियों का पताका लहरा रहे हैं। जैसा आप सभी को विदित है कि CISF द्वारा माह सितंबर 2022 में सातवां अखिल भारतीय पुलिस जूडो क्लस्टर नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। इस क्लस्टर में केंद्रीय एवं राज्य पुलिस बलों के 41 टीमों ने 1740 खिलाड़ियों ने भाग लिया था। CISF की टीम ने कुल 71 पदक जीतकर मेडल टैली में प्रथम स्थान हासिल कर बल का नाम बढ़ाया है। मैं सभी पदक विजेताओं को हार्दिक बधाई देता हूं। आप सभी द्वारा आज़ादी का अमृत महोत्सव के तत्वाधान में देश भर में हर घर तिरंगा, राष्ट्रीय एकता दिवस, स्वच्छता पखवाड़ा आदि विभिन्न अभियान चलाए गए। मुझे ये जानकर खुशी हो रही है कि आपने और आपके परिजनों ने उत्साहपूर्वक देश भर में इन गतिविधियों में भाग लिया है। मुझे पूर्ण विश्वास है कि भविष्य में भी हम इसी तरह भारत सरकार द्वारा निर्धारित लक्ष्यों एवं कार्यक्रमों की सफलता सुनिश्चित।